आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं ज्ञान सागर पाठ एक, हम पंछी उन्मुक्त गगन के नामक कविता। इस कविता के रचनाकार हैं शिव मंगल सिंह सुमन जी। यह बहुत ही सुंदर कविता है। इस कविता के माध्यम से कवि आज़ादी के महत्व को बताना चाहते हैं और साथ ही साथ पक्षियों के मनोभाव को व्यक्त कर रहे हैं। तो यहाँ पर कविता की पहली पंक्ति है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध न गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। उन्मुक्त का अर्थ होता है आज़ाद, स्वतंत्र। पिंजरबद्ध का अर्थ होता है पिंजरे में बंद रहकर। पुलकित का अर्थ होता है प्रेम, हर्ष से भरा हुआ। तो यहाँ पर पंछी कह रहे हैं अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए कि हम खुले आसमान में उड़ने वाले आज़ाद पंछी हैं, हम पिंजरे में बंद रहकर नहीं गा पाएँगे। इस सोने के पिंजरे से टकराकर हमारे प्रेम और हर्ष से भरे हुए पंख टूट जाएँगे। अर्थात हमें गुलामी पसंद नहीं है, हम स्वतंत्र आकाश में उड़ने वाले पक्षी हैं, ऐसा करके पक्षी कह रहे हैं। कविता की दूसरी पंक्ति में, हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबौरी, कनक कटोरी की मैदा से। यहाँ पर कटुक का अर्थ होता है कड़वा और निबौरी का अर्थ होता है नीम का फल। नीम का फल कड़वा होता है। दूसरे पंक्ति में पंछी अपने मनोभाव को व्यक्त करते हुए कह रहे हैं, हम स्वतंत्र रूप से आकाश में उड़ने वाले पंछी हैं, हम बहते हुए जल को पीने वाले पंछी हैं, हमें बंधन में रहकर चाहे सोने के कटोरी से भी भोजन क्यों न दिया जाए, यह हमें स्वीकार नहीं है। हम भूखे प्यासे मर जाएँगे, लेकिन बंधन में रहकर इस स्वादिष्ट भोजन को नहीं खाएँगे। इससे तो अच्छा है कि हम स्वतंत्र रहकर नीम का कड़वा फल खाना पसंद करेंगे। आशा है दूसरी पंक्ति आपको समझ में आ गई होगी।
कविता की तीसरी पंक्ति है, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। फुनगी का अर्थ होता है पेड़ का कोमल, पेड़ की जो डाल होती है उसकी कोमल पत्ते, शाखाएँ, कोमल भाग, जो शाखा है उसका कोमल भाग। तो यहाँ पर पंछी कह रहे हैं कि हम पिंजरे में बंद रहकर अपनी गति, उड़ान सब भूल गए हैं। केवल स्वप्न में ही हम तरु की डालियों पर झूला झूलना देख रहे हैं। अर्थात सपने में ही हम अपनी आज़ादी को देख रहे हैं, अपनी आज़ादी को महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पर पंछी बंधन में है और वो स्वप्न में आसमान में उड़ते हुए, पेड़ों की डालों की शाखाओं पर झूलते हुए अपने आप को महसूस कर रहे हैं, स्वप्न देख रहे हैं। कविता की अगली पंक्ति है, यहाँ पर पंछी अपनी आकांक्षाओं को, अपने अरमान को व्यक्त करते हुए कह रहे हैं, ऐसे थे अरमान की उड़ते नील गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। यहाँ पर पंछी यह कह रहे हैं कि वे उड़ते उड़ते नीले आकाश के उस छोर तक पहुँच जाएँगे जहाँ वह समाप्त होता है। उनके यह भी अरमान है कि वे अपनी लाल किरण रूपी चोंच से तारक रूपी अनार के दाने को चुगते, परंतु गुलामी का जीवन उनके सारे सपनों पर पानी फेर दिया। उनकी खुशियाँ छीन ली गई और वे पिंजरे में ही बंद होकर रह गए। अर्थात बंधन में रहकर वे अपनी इच्छाओं को व्यक्त कर रहे हैं। यहाँ पर अलंकार का बहुत ही सुंदर ढंग से प्रयोग किया गया है। लाल किरण सी उपमा अलंकार का बहुत ही सुंदर ढंग से प्रयोग किया गया है। चुगते तारक अनार, तारक अनार में रूपक अलंकार का बहुत ही सुंदर ढंग से प्रयोग किया गया है। आशा है कि यह पंक्ति आपको समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अगली पंक्ति की ओर। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी।
यहाँ पर पांचवी पंक्ति में जो पंछी हैं, वो अपने अरमान को व्यक्त करते हुए कह रहे हैं, अपनी आकांक्षा को, अपनी इच्छा को व्यक्त करते हुए कह रहे हैं कि अगर वो आज़ाद होते तो उड़ते उड़ते आकाश की सीमा ढूँढने निकल जाते। अपने इस प्रयास में वे आखिरी छोर तक पहुँच जाते और वहीं पहुंचकर ही दम लेते या वहीं अपने प्राण त्याग देते। पंछियों की इस इच्छा से पता चलता है कि उन्हें आज़ादी बहुत प्रिय है, अर्थात वो बंधन में नहीं रहना चाहते। वो आज़ाद होकर खुले आसमान में घूमना चाहते हैं, विचरण करना चाहते हैं। यहाँ क्षितिज का अर्थ है जहाँ पृथ्वी और आकाश के मिलने का आभास होता है। कविता की अंतिम पंक्ति है, नीड़ न दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। यहाँ जो पक्षी हैं वो मनुष्य से कह रहे हैं, जो उन्हें अपने स्वार्थ के लिए पिंजरे में बंद करके रखते हैं, तो उनको कह रहे हैं कि चाहे हमें जो पेड़ है, पेड़ की शाखाओं में नीड़ न दो, अर्थात नीड़ का अर्थ होता है घोंसला। पेड़ की शाखाओं में हमें घोंसला बनाने के लिए जगह मत दो, या फिर हमारे आश्रय को छिन्न भिन्न ही कर डालो। छिन्न भिन्न करना मतलब नष्ट करना। चाहे हमें घोंसला बनाने के लिए जगह मत दो, या फिर हमारा जो बना बनाया घोंसला है उसे छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन ईश्वर ने हमें पंख दिए हैं तो हमारे इस उड़ान में विघ्न न डालो, बाधा न डालो, हमें स्वतंत्र रूप से आकाश में उड़ने दो। यही हमारी इच्छा है, यही हमारी आकांक्षा है। तो इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें किसी भी प्राणी को बंधन में नहीं रखना चाहिए। सभी को अपनी आज़ादी प्रिय है, चाहे वो मनुष्य हो चाहे पशु पक्षी हो, उसे हम बंधन में नहीं रख सकते। आशा है आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले पाठ के साथ। इसी के साथ धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए।